Hi students, welcome to GATE Academy. कैसे हैं आप लोग? होपफुली पढ़ाई आपकी अच्छी चल रही होगी, अच्छी चलनी भी चाहिए अब, क्योंकि अब ज़्यादा टाइम तो है नहीं। तो सिमेट्रिकल फॉल्ट का लेक्चर खत्म हो चुका है। अब सिमेट्रिकल फॉल्ट पे कुछ क्वेश्चन करना है जिससे कि आपको कॉन्सेप्ट और भी क्लियर हो जाए, है ना। और फॉल्ट एनालिसिस, इसके बाद जो अनसिमेट्रिकल फॉल्ट होता है ना, सिमेट्रिकल कंपोनेंट, वो सब चीज़ स्टार्ट होने वाला है ना। तो उससे पहले आपको सिमेट्रिकल फॉल्ट का क्वेश्चन करना चाहिए। तो अभी हम लोग बुकलेट का क्वेश्चन करें, एक बेसिक कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे आपको बता रहे हैं, बेसिक तरीका क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का। और अदरवाइज आप और भी जो होता है ना, जो अनसॉल्व, मतलब बुक का जो अनसॉल्व क्वेश्चन होता है ना, आई ई एस का क्वेश्चन, आई ए एस का क्वेश्चन, वो सब भी आप अटेम्प्ट करिएगा। और जहां पे भी दिक्कत हो तो आप मेरे से जो टेलीग्राम का जो आ, मेरा चैनल है, जो जो ग्रुप है, तो टेलीग्राम ग्रुप पे आप मेरे को मैसेज करना, सारा डाउट क्लियर होगा वहां पे, है ना। तो चलो इसी बात पे स्टार्ट करते हैं हम लोग सिमेट्रिकल फॉल्ट के क्वेश्चन का सॉल्यूशन। ओके, तो सबसे पहला जो है इसमें twenty one, twenty first question जो है, उसमें बेसिकली ऐसा होता है ना कि लोग जो इस टाइप का क्वेश्चन देखते हैं ना तो डर जाते हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, बहुत को आता भी ये सब चीज, थोड़ा इजी भी है, लेकिन बहुत लोग डर भी जाते हैं, है ना, उनको थोड़ा ये टफ लगता है डायग्राम से ही। तो आ, कुछ भी नहीं है, बहुत बेसिक चीज है, हम आपको बता रहे हैं कि कैसे सॉल्व करना है। तो देखो, हम आपको सिमेट्रिकल फॉल्ट में एक चीज बताए हुए थे कि नो लोड पे जो था वो जो फॉल्ट करंट अगर हम लोग देखें, या short circuit fault current, symmetrical fault current जिसको बोलते हैं, that was E T H by X T H, है कि नहीं? E T H by X T H. X T H सब कैसे निकालते हैं, ये सब चीज हम आपको बता चुके हैं। नो लोड पे अगर होगा तो नो लोड पे E T H is equal to क्या था जनरली वन पी यू, है ना। नो लोड पे E T H is equal to one P U. अगर सिस्टम लोड पे है तो E T H one P U नहीं होगा, उसके लिए आपको पहले ई निकालना पड़ेगा। क्वेश्चन देखना, गेटवे में पूछा है इस टाइप का, तो आपको पहले ई पहले निकालना होगा, जैसे हम आपको बता चुके हैं, है ना। फिर उसके बाद हमको ऐसे करना है, ठीक है। लेकिन नो लोड पे मोस्टली जो होता है ना सिस्टम, जो फॉल्ट एनालिसिस हम लोग करते हैं तो वो नो लोड पे ही होता है, है ना। रीजन भी हम आपको बता चुके ताकि सर्किट ब्रेकर को हम लोग इंस्टॉल कर सकें, ठीक है। तो ऐसा है, तो I S C short circuit current या जो भी फॉल्ट करंट है, this is equal to one by X T H, है ना। तो वन बाय एक्स टी एच हम लोग को करना होगा, इस चीज को समझ के रखना आप लोग, है ना। इस पे हम आपको उस क्वेश्चन पे आने से पहले एक क्वेश्चन हम आपको बताना चाह रहे हैं जिससे आपको और भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। एक क्वेश्चन हम आपको बताना चाह रहे हैं पहले। सपोज करो हमारे पास एक ट्वेंटी एम वी ए, है ना, इलेवन किलो वोल्ट अल्टरनेटर है, अल्टरनेटर है जिसका कि x दिया हुआ है, सपोज करो जो इंपिडेंस है that is equal to 0.2 PU, है ना। तो आपको शॉर्ट सर्किट करंट निकालना है। शॉर्ट सर्किट करंट क्या होगा, मतलब इसके अल्टरनेटर के टर्मिनल पे शॉर्ट सर्किट फॉल्ट हो जाएगा तो शॉर्ट सर्किट करंट क्या होगा, आईएससी क्या होगा, और फिर उसके बाद इस आईएससी को कम करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा। क्वेश्चन समझ गए बढ़िया से। तो देखो क्या है, अल्टरनेटर है तो इसको तो सिंपली हम लोग ऐसे ही लिखेंगे, ठीक है, ये है, और ये वन पीयू है क्योंकि जो भी वोल्टेज है उसी को आप बेस ले लो, और उसके बाद x कितना दिया हुआ है 0.2 पीयू, करेक्ट है। अब अगर यहाँ पे सपोज करो फॉल्ट हो जाए, यहाँ पे अगर कोई शॉर्ट सर्किट फॉल्ट हो जाए, इधर कहीं शॉर्ट सर्किट फॉल्ट हो जाए, तो करंट जो रहेगा वो आईएससी जो रहेगा वो कितना रहेगा, one by zero point two is equal to five PU, है ना, फाइव पीयू ये बहुत ज्यादा हो गया है ना, ये करंट ज्यादा हो गया, फाइव पीयू मतलब फाइव पीयू ये तो पर यूनिट में है। अगर एक्चुअल में हम लोग देखें तो I S C is equal to I S C P U जो कि फाइव है इनटू आई बेस, और आई बेस जनरली रेटेड जो होता है वही होता है, और रेटेड जो होता है जो मैक्सिमम करंट जो, अ, फ्लो हो सकता है वो रेटेड है, है कि नहीं। रेटेड मतलब ये होता है कि मैक्सिमम, मैक्सिमम से ज्यादा भी हम लोग कर सकते हैं, लेकिन रेटेड मतलब जो होता है ना उस पर गारंटी है इतना तक सही है, मतलब इतने करंट के हिसाब से, अ, इंसुलेशन है, अ, जो कंडक्टर का जो, अ, क्रॉस सेक्शनल एरिया है उतना है, है ना, इस करंट के हिसाब से। लेकिन जो रेटेड करंट है उससे भी ये फाइव टाइम्स ज्यादा है, तो ये तो ज्यादा करंट है, है ना। तो बहुत बार ऐसा होता है कि इस करंट को हम मिनिमाइज करना चाहते हैं कि अगर मान लो, अ, शॉर्ट सर्किट फॉल्ट अगर हो गया सिंक्रोनस मशीन के टर्मिनल पे या कहीं पे भी, तो हम उसको कैसे मिनिमाइज करें। तो उसके लिए ऐसा होता है कि हम लोग एक रिएक्टेंस यहाँ पे ऐड करते हैं, ठीक है, जिसको रिएक्टर बोलते हैं, मतलब रिएक्टेंस कहने का मतलब इंडक्टिव रिएक्टेंस, जिसको रिएक्टर बोलते हैं हम लोग, है ना। तो अगर हम लोगों को इसमें रिएक्टर ऐड करना होगा जिसे कि, अ, जो जैसे फॉल्ट करंट है ना, एक किसी एक सर्टेन रेंज में आ जाए, है ना। तो जैसे इस क्वेश्चन में आगे देखना, find the value of reactor, find the value of reactor to minimize, to minimize fault up to suppose करो टू पीयू के लिए बोलते हैं, है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, तो इसके लिए है, ये याद रखना, आगे क्वेश्चन आएगा, रिएक्टर सब रहता है जो फॉल्ट करंट को हम लोग कम कर सकें, ठीक है। तो इसमें क्या करना है, ऐसे ये तो जनरेटर है ही, ठीक है, और हम लोग एक एक्सटर्नल रिएक्टर यहाँ पे होगा, ठीक है, एक, एक रिएक्टर हम लोग लगाएँगे। अब यहाँ पे देखो ये 0.2 तो है ही और ये x है, करेक्ट है। अब अगर यहाँ पे फॉल्ट हो जाता, अगर सपोज करो अब यहाँ पे फॉल्ट हो जाता, तो अब यहाँ पे शॉर्ट सर्किट करंट कितना बोला, अप टू टू पीयू, तो 2 is equal to one divided by zero point two plus X, है कि नहीं। तो हम यहाँ से x निकाल सकते हैं, तो 0.2 प्लस x is equal to कितना होना चाहिए, 0.5, है ना। तो x is equal to 0.3 पीयू का हमको यहाँ पे एक रिएक्टर लगाना पड़ेगा। तो रिएक्टर जनरली हम लोग लगाते हैं to minimise the fault current, correct है ये चीज। अब उसके बाद ऐसा होता है जो रिएक्टर जो होगा ना, ये भी अब कौन सा रिएक्टर होना चाहिए, है ना, ये भी अब कौन सा रिएक्टर होना चाहिए, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इंडक्टर का चीज है, है ना। तो इंडक्टर क्या होता है, इंडक्टर किस टाइप का होता है, तो वो भी जरा सा देख लो। जो मतलब ये जो रिएक्टर होगा ना वो कौन सा रिएक्टर होना चाहिए, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, ठीक है। तो, अ, जैसे इंडक्टर की बात करें, इंडक्टर मतलब रिएक्टर मतलब इंडक्टर, ठीक है। तो अगर इंडक्टर की बात करें तो इंडक्टर दो टाइप का होता है, है ना। एक होता है आयरन कोर, मतलब एक होता है एयर कोर और दूसरा होता है आयरन कोर इंडक्टर, करेक्ट है ये चीज। एक होता है इंडक्टर मतलब इंडक्टर मतलब एक आयरन कोर मतलब एयर कोर और दूसरा आयरन कोर। तो अब अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो एक हो गया आयरन मतलब एक हो गया एयर कोर और दूसरा हो गया आयरन कोर। पॉइंट ये है कि ये इस जो करंट लिमिटिंग रिएक्टर इसको हम लोग बोलते हैं, तो ये कौन सा रहना चाहिए, एयर कोर या आयरन कोर। तो आयरन कोर में बेसिकली सेचुरेशन हो जाता है। कैसे सेचुरेशन क्या है ये भी चीज समझिए आप। सपोज करो हमारे पास ये एक आयरन है और इस पे एक ये जो है ना इंडक्टर है, करेक्ट है, कॉइल के अंदर आयरन है, है ना। कोई भी मटेरियल मैग्नेटाइज कैसे होता है, तो ये भी चीज समझो आप बढ़िया से, ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो मटेरियल में एक इन मतलब जो है ना एक क्या इसको बोलते हैं, तो मैग्नेटिक डोमेन होता है, ठीक है। अब जब जैसे जैसे हम इसमें जो कि इनिशियली रैंडमली ओरिएंटेड है, अब अगर इसमें करंट आप बढ़ाते जाओगे ना तो डोमेन ओरिएंटेड होते जाएगा, ठीक है। तो एक टाइम ऐसा आएगा कि पूरा का पूरा मैग्नेटिक डोमेन ओरिएंटेड हो चुका रहेगा। कैसे समझिए ये चीज। जैसे देखो ये आई है और ये मैग्नेटिक फील्ड बी है, करेक्ट है। अब जैसे देखो करंट का वैल्यू आप जरा सा इंक्रीज करो, ठीक है, करंट का वैल्यू आप जरा सा इंक्रीज करो, तो इसमें आप ये समझना जब करंट का वैल्यू जरा सा इंक्रीज करेंगे तो सपोज करो कि दो डोमेन एक डायरेक्शन में अलाइन हुआ, मतलब मैग्नेटिक फील्ड थोड़ा सा क्रिएट हुआ, दो डोमेन एक डायरेक्शन में अलाइन हुआ, ठीक है, तो थोड़ा सा मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगा। फिर उसके बाद करंट का वैल्यू और भी ज्यादा करो तो करंट का वैल्यू और भी ज्यादा करेंगे तो इसका मतलब मैग्नेटिक डोमेन और भी, अ, अलाइन होगा, है कि नहीं, और भी ज्यादा मैग्नेटिक डोमेन सपोज करो अलाइन हुआ, और भी ज्यादा मैग्नेटिक डोमेन अलाइन हुआ, है कि नहीं, और भी ज्यादा मैग्नेटिक डोमेन अलाइन हुआ तो और भी ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड हुआ, है कि नहीं। ऐसे ही अगर सपोज करो करंट का वैल्यू मैक्सिमम हो जाए तो सारा का सारा डोमेन सपोज करो एक डायरेक्शन में अलाइन हो चुका है, है ना, सारा का सारा डोमेन एक डायरेक्शन में अलाइन हो चुका है, तो ये मैक्सिमम मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे हो गया। फिर अगर इसके बाद अगर करंट आप बढ़ा दो, इसके बाद अगर करंट बढ़ा दो तो क्या मैग्नेटिक डोमेन कोई ऐसा बचा हुआ है जिसका अलाइनमेंट बाकी है? नहीं बचा हुआ है ना। तो इसका मतलब ये मैक्सिमम हो गया। अब करंट का वैल्यू ज्यादा भी बताओ बढ़ाओ तो भी मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट, क्योंकि कोई ऐसा डोमेन बचा हुआ ही नहीं है, है कि नहीं, जिसका अलाइनमेंट बाकी है। मतलब यही जो पार्ट होता है ना, ये जो चीज होता है ना, यही होता है सेचुरेशन।
है ना, यही चीज होता है सेचुरेशन, करेक्ट है। तो देखो आयरन कोर में तो सेचुरेशन हो गया ना, लेकिन अगर एयर कोर होता यहाँ पे, ये एयर कोर अगर होता तो इन्फिनिटी नंबर ऑफ डोमेन है, इन्फिनिटी नंबर ऑफ डोमेन है तो बी और आई जितना करंट देंगे उतना ही मैग्नेटिक फील्ड बढ़ेगा। याद रखना ये भी रिलेशनशिप है ना, ये भी रिलेशनशिप याद रखिएगा। तो अब आप ये बताओ कि जब क्योंकि आयरन कोर में सेचुरेशन हो रहा है तो इसका मतलब, अ, हम लोगों को करंट लिमिटिंग रिएक्टर अगर लगाना होगा तो कौन सा लगाएँगे हम लोग? एयर कोर लगाएँगे, एयर कोर इंडक्टर लगाएँगे हम लोग करंट लिमिटिंग रिएक्टर। याद रखना ये सब चीज, ये सब एक एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, है ना। तो आप लोग को ये सब सब समझ में आ गया। एक बार फिर से हम आपको रिपीट कर रहे हैं कि आईएससी जब निकालेंगे symmetrical short circuit fault current तो ETH by I XTH होना चाहिए and ETH should be equal to 1 PU in case of no load and most of the time हम लोग फॉल्ट एनालिसिस नो लोड पे ही करते हैं। अगर लोड पे रहे तो ईटीएच का वैल्यू 1 पीयू के अलावा कोई और भी हो सकता है। तो, अ, लोड पे भी हम लोग थेवेनिन इक्विवेलेंट से हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ईटीएच उस केस में 1 के अलावा रहेगा, लेकिन नो लोड पे हमेशा ETH is equal to 1 PU ही रहना चाहिए। तो ISC equal to 1 by XTH होना चाहिए। सिंपल सी बात है ये, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब चलो क्वेश्चन करते हैं और ये सब चीज कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा आप लोग, आपसे उम्मीद हम यही करते हैं। अब देखो इस क्वेश्चन को देखो, है ना, इस क्वेश्चन को देखो, एक काम करते हैं हम इसको कॉपी कर लेते हैं और उस पे बनाएँगे, ठीक है, उस पे हम आपको बताएँगे। ये ऐसा है ये क्वेश्चन, करेक्ट है। और ये है ना, इसमें हमसे क्या पूछ रहा है, इसमें हमसे पूछ रहा है कि, अ, if a feeder is taken from the bus bar through a circuit breaker, ये है develop a fault, appropriate rating of the circuit breaker should be, जितना फॉल्ट एमवीए है उससे ज्यादा होना चाहिए, है कि नहीं। और सर्किट ब्रेकर का जो रेटिंग आता है वो एक स्टैंडर्ड फॉर्म में आता है, 250 एमवीए हुआ, 300 एमवीए हुआ, 400 एमवीए हुआ, ऐसे करके, ठीक है। तो जितना फॉल्ट एमवीए होगा उससे ज्यादा का लगाएँगे, लेकिन मिनिमम हम लोगों को फॉल्ट एमवीए के बराबर लगाना ही पड़ेगा, ठीक है। अब इसमें देखिए, इसको क्वेश्चन को करते हैं हम लोग कैसे करें। यहाँ पे फॉल्ट हो गया, हमको पता है कि ईटीएच तो 1 पीयू ही होगा, है कि नहीं। लोड के बारे में तो इस क्वेश्चन में कोई कुछ बोल ही नहीं रहा है, कोई लोड पे तो है ही नहीं ये चीज, ठीक है। तो आईएससी जो होगा, आईएससी जो होगा, आईएससी क्या होना चाहिए, ISC is equal to 1 divided by XTH PU होना चाहिए, है ना। अब XTH PU हमको चाहिए। अब XTH PU आप कैसे निकालते हैं, तो वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट करके, है कि नहीं। तो वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट करके, तो जहाँ जहाँ वोल्टेज लगे दिखे आपको जीरो कर लेना है, ठीक है। तो ये जनरेटर है, तो जनरेटर पे वोल्टेज आप इसको जीरो कर लीजिए, जनरेटर का वोल्टेज, ठीक है। तो ये जे एक्स जी आ जाएगा, कुछ कितना आएगा अभी हम देख रहे हैं। फिर उसके बाद ये रिएक्टर है, ये रिएक्टर है, ठीक है। उसके बाद ये ट्रांसफार्मर है, तो इसका भी कुछ रिएक्टेंस होगा, और ट्रांसफार्मर जो कनेक्ट होगा इधर कहीं ना कहीं जनरेटर ही होगा, ठीक है। तो उस वोल्टेज को भी हम लोगों को जीरो कर लेना है, है कि नहीं। इतना हो गया।
फिर उसके बाद देखो इसमें 30 एमवीए है और 25 एमवीए है, तो अलग-अलग एमवीए है, तो हमको कोई एक कॉमन एमवीए तो लेना ही चाहिए। तो जब भी आपको एमवीए सब ऐसा कोई स्पेसिफिकली ना, अ, पता रहे या क्वेश्चन में ना मेंशन रहे, तो आप क्या करिएगा, तो, अ, कोई भी एमवीए ले सकते हो आप, क्योंकि अल्टीमेटली एक्चुअल वैल्यू में ही करना है हम लोगों को कन्वर्ट। तो एक्चुअल वैल्यू में जब आपको फाइनल आंसर देना रहेगा ना, तो एमवीए आप कुछ भी ले सकते हो, बेस आप कुछ भी ले सकते हो, क्योंकि एक बार डिवीजन एक बार मल्टीप्लीकेशन होगा, है ना, तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, 30 एमवीए ले ले रहे हैं बेस, 30 एमवीए और, अ, 30 एमवीए वोल्टेज के बारे में कुछ नहीं बोला, 30 एमवीए हम लोग बेस ले ले रहे हैं। तो और यहाँ पे फॉल्ट हो रहा है ऑब्वियसली, तो अब इस एमवीए पे ये सब रिएक्टेंस कितना होगा, ये सब, ये सभी चीज नोटिस करना। तो 30 एमवीए पे तो 15% है ही, तो 0.15 तो यहाँ पे आ ही गया। फिर उसके बाद 25 एमवीए पे 10%, तो एक्स टी न्यू अगर देखें तो 0.10 into MVA new by MVA old, तो MVA new is 30 divided by 25, 30 divided by 25, तो इसका मतलब ये कितना होना चाहिए, कितना होना चाहिए, 0.12 पीयू रहेगा, ठीक है। तो this is equal to 0.12 PU and this is also 0.12 PU, है कि नहीं। और फिर अब हम लोग को एक्सटीएच इस पॉइंट पे निकालना है, इस पॉइंट पे हम लोग को एक्सटीएच निकालना है। तो इस पॉइंट पे एक्सटीएच अगर हम लोग करें पता, तो देखो ये दोनों तो सीरीज में हो गया ना, ये दोनों सीरीज में हो गया, तो मतलब ये कैसा हो गया, इसको अगर और भी बढ़िया से बनाए तो ये ऐसा हो गया, ठीक है, ये ऐसा हो गया। तो 0.15 एंड 0.24, 0.15 एंड 0.24, तो अब ये दोनों पैरेलल में आपको दिख रहा है, तो इसका मतलब एक्स टी एच यहाँ पे क्या होना चाहिए, X T H is equal to 0.15 into 0.24 divided by 0.39, है कि नहीं। एक्स टी एच इतना ही हो गया, इक्विवेलेंट एक्स, करेक्ट है। तो I S C is equal to 0.39 divided by 0.15 into 0.24, I S C ये हो गया, करेक्ट है, वन बाय एक्स टी एच यही रहेगा, ठीक है। अगर इसको आपको एमवीए मतलब इसको अगर आपको एक्चुअल वैल्यू में कन्वर्ट करना है तो ये एक्चुअल वैल्यू में आप कन्वर्ट कैसे करेंगे, इनटू आई बेस से मल्टीप्लाई कर लेंगे हम लोग, और आई बेस के लिए यहाँ पे वोल्टेज कहीं मेंशन्ड नहीं है, है कि नहीं। अगर मेंशन्ड होता आई बेस के लिए अगर हम लोग देखें तो वोल्टेज यहाँ पे नहीं है मेंशन, ठीक है, कोई बात नहीं, है ना। ये इतना आ गया हमारे पास I S C, I S C in per unit हमारे पास इतना आ गया, I S C in per unit यहाँ पे इतना आ गया। अब हम लोगों से सर्किट ब्रेकर का रेटिंग पूछ रहा है तो वो एमवीए में रहता है जनरली, तो आईएससी तो इतना आ गया। तो शॉर्ट सर्किट एमवीए अगर हम लोग देखें तो short circuit MVA should be equal to ETH into ISC and ETH is equal to 1 PU, तो this should be equal to ISC PU, है ना। और इसका एक्चुअल वैल्यू अगर देखें तो शॉर्ट सर्किट एमवीए एक्चुअल जो होना चाहिए यहाँ पे, that should be equal to just ISC PU into MVA कितना था, बेस एमवीए 30 एमवीए से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, है कि नहीं।
I S C मतलब short circuit MVA per unit में, मतलब जो भी है पर यूनिट में एमवीए इंटू बेस एमवीए, ठीक है। तो इतना आ गया। तो जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो 0.39 डिवाइडेड बाय 0.15 इंटू 0.24 इंटू 30, तो इसको जब आप कैलकुलेट करेंगे तो कितना एमवीए आ जाएगा, तो इसको आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। या एक मिनट रुको, हम आपको बता ही रहे हैं कैलकुलेट करके, इसका जो आ जाएगा, एक सेकेंड आप होल्ड करो, ठीक है, ये आ जाएगा 0.39 divided by 0.15 divided by 0.24 into कितना है 30, ये आ जाएगा 325, ये आ जाएगा 325 एमवीए, है ना। तो सर्किट ब्रेकर का रेटिंग कितना रहना चाहिए, सर्किट ब्रेकर में जो, अ, एमवीए रेटिंग चाहिए तो वो कितना रहना चाहिए, 325 एमवीए, करेक्ट है। देखो कितना आसान क्वेश्चन है, है ना। तो सिंपल ऐसा ही क्वेश्चन रहेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग को करना चाहिए, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग और भी क्वेश्चन करना है ना, अनसॉल्व क्वेश्चन जहां से भी आपको दिखे तो वो क्वेश्चन करिएगा आप लोग। अब देखो next question, next question, next question ऐसा है, टू सेक्शंस ए और बी जो है ना रिएक्टर इससे कनेक्टेड है, है ना। There are two generators each of, ये ऐसे करके आप क्वेश्चन आप भी, आप भी पढ़िएगा विद 10% रिएक्टेंस, करेक्ट है, 10% reactance. Short circuit MVA and fault current at the point F, ये है सिंपल पिछले जैसा ही क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हम कर दे रहे हैं, बाकी आप देखिएगा हम ये क्वेश्चन कर दे रहे हैं। तो अब अगर देखें हम, ये है ना, वन सेकेंड, ऐसा हो गया है ना, यही है। इसमें भी हम लोग को शॉर्ट सर्किट करंट निकालना है, यहाँ पे फॉल्ट हो जा रहा है, और, अ, एमवीए निकालना है, ठीक है। तो इसको देखो ये 12 एमवीए 10 एमवीए, तो हमको किसी ना किसी एक पर्टिकुलर बेस एमवीए पे करना पड़ेगा, और 11 के किलो वोल्ट भी मेंशन है, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, 12 MVA, 12 MVA and 11 kilo volt को हम लोग क्या कर ले रहे हैं, बेस ले ले रहे हैं, ठीक है। इसको हम लोग बेस ले ले रहे हैं, ठीक है। अब इस पे हम लोग इसका रिएक्टेंस डायग्राम बना देंगे, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो देखो जनरेटर 12 एमवीए पे ही है ना, 10%, तो जनरेटर 12 एमवीए पे ही है 0.10, और इसको हम लोग ग्राउंडेड कर लें, एक्सटीएच निकालने में तो इतना करना ही पड़ेगा। फिर जी टू है, तो जी टू को भी ऐसा ही कुछ करेंगे हम लोग, 0.10, है ना। फिर उसके बाद, उसके बाद आप देखिए ये जो रिएक्टर है वो 6 एमवीए पे दिया हुआ है ना, तो एक्स रिएक्टर का कितना होगा, 0.10 into MVA new by MVA old, MVA new is 12, MVA old is 2, तो 0.20 हो, हो जाना चाहिए। तो ये रिएक्टर का एक्स कितना हो जाएगा, 0.2, है कि नहीं। सिमिलरली अब ये, अ, जी थ्री एंड जी फोर है, तो जी थ्री कितना होगा, 10 एमवीए पे 10% है, ठीक है। तो एक्स जी थ्री अगर हम लोग देखें तो 0.10 इंटू 12 डिवाइडेड बाय 10, तो 0.12 हो गया यहाँ पे, ये 0.12 हो गया ना। तो सिंपल ही है, बहुत, अ, टफ नहीं है ये सब, ऐसा हो गया। और फिर आप इसको ऐसे कर सकते हो, तो 0.12, 0.12 और फॉल्ट कहाँ पे हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है। ये सब भी चीज आपको नोटिस करना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बस कुछ नहीं है, इस पॉइंट पे हमको एक्सटीएच करना है, पता है कि नहीं। तो अब अगर यहाँ पे देखें 0.10, 0.10 पैरेलल में तो 0.05 और ये सीरीज में इसके पैरेलल, ये दोनों पैरेलल में और ये रिजल्टेंट इसके सीरीज में हो गया तो 0.25 आ जाएगा, है ना। तो 0.25 आ गया यहाँ पे, और फिर ऐसा है 0.12 और फिर 0.12 और फिर यहाँ पे फॉल्ट हो गया, है कि नहीं, सिंपल सा ही है। अब उसके बाद यहाँ पे देखो 0.25, 0.12 ये दोनों पैरेलल में हो गया ना, ये दोनों पैरेलल में हो गया। तो अगर पैरेलल में हो गया ये दोनों तो इसका इक्विवेलेंट अब कितना होना चाहिए, इसका इक्विवेलेंट पहले निकाल लिया हम लोग और ये फिर ऐसा हो गया, तो इसका इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, तो 0.25 into zero point one two divided by zero point three seven, है कि नहीं। तो ये आ जाएगा। तो इसको देखते हैं ये कितना आ गया, 0.12 मतलब 0.25 into point one two divided by point three seven, तो ये कितना आ जाएगा, ये 0.25, 0.08, ये आ गया 0.08 और ये कितना है 0.12, है ना। अब अगर देखें ये दोनों पैरेलल में है इस पॉइंट पे, तो अब अगर देखें एक्स टी एच इस पॉइंट से पैरेलल में है ना, तो एक्स टी एच अगर देखें तो 0.08, 0.08 into zero point one two divided by zero point two zero, है कि नहीं। तो I S C अब यहाँ पे कितना होना चाहिए, I S C is equal to one by X T H, one by X T H and this should be equal to zero point two zero divided by zero point zero eight into zero point one two, है ना। तो इसको अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो ये कितना आना चाहिए, पॉइंट टू जीरो इंटू मतलब point two zero divided by point two zero divided by point zero eight divided by point one two and this is equal to twenty point eight three, twenty point eight three P U. ये I S C इतना आया। तो अगर हम लोगों को इसका एक्चुअल वैल्यू में कैलकुलेट करना होगा तो कितना करेंगे, तो I S C actual यहाँ पे कितना होना चाहिए, तो this should be equal to twenty point eight three into MVA, base MVA अगर आप देखें तो कितना था, base MVA is 12 MVA and base kilo volt is 11 kilo volt, correct है। तो ये कितना आना चाहिए, बेस एमवीए is 12 MVA, तो 12 into ten to the power 3 ही हो जाएगा कट के, रूट थ्री इंटू इलेवन। ये आप करंट निकाल सकते हैं यहाँ से, है ना, ये करंट आ जाएगा। अब शॉर्ट सर्किट एमवीए आपसे पूछ रहा है, तो शॉर्ट सर्किट एमवीए कितना हो जाएगा, short circuit MVA is equal to in per unit, this is in per unit, तो ये कितना आना चाहिए, E T H into E T H into I S C and this will be equal to E T H is equal to One P U into twenty point eight three P U. और अगर आप इसका एक्चुअल वैल्यू में निकालना चाहेंगे तो short circuit MVA in actual अगर हम लोग देखें तो ये कितना रहेगा, twenty point eight three into twelve MVA है ना, ट्वेल्व एमवीए बेस, बेस एमवीए। तो ये इसको अगर आप मल्टीप्लाई करें तो ये आ जाएगा 245 आ जाएगा क्या, twenty point eight three into twelve, two forty, two fifty, two fifty MVA आ गया यहाँ पे, है ना, यहाँ पे टू फिफ्टी एमवीए आ गया। तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, सिंपल सा ही क्वेश्चन था, ऐ-, ऐसे ही रहता है यार गेट वेट में क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन रहता है। और भी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन अभी हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। तो अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस टाइप का है, है ना। Five alternator, five alternator each rated 5 MVA 13.2 kilovolt with 25% reactance on its own base are connected in parallel to a bus bar. The short circuit level in MVA at the bus bar is, क्या होना चाहिए यहाँ पे? तो ये कुछ इस टाइप का क्वेश्चन है। पांच है, पांच जनरेटर है, ठीक है, ठीक है, पांच जनरेटर पैरेलल में है कनेक्टेड, पांच जनरेटर पैरेलल में कनेक्टेड है और बस पे कहीं पे शॉर्ट सर्किट फॉल्ट हो गया है ना। तो इसमें क्या करना है, इसमें तो बस कुछ नहीं, वोल्टेज को तो जीरो ही कर लेना है, ठीक है, जो भी एक्सटीएच ही निकालना है ना। तो आईएससी अगर हम लोग देखें तो ISC equal to one by XTH होना चाहिए, है कि नहीं। और ये गेट का क्वेश्चन है, ये गेट का क्वेश्चन है, ठीक है। तो वन डिवाइडेड बाय पांच है ना पैरेलल में, पांच पैरेलल में है तो zero point two five divided by five आ जाएगा ना, पॉइंट टू फाइव का एक का है रिएक्टेंस, ठीक है। तो पांच का क्या हो जाएगा पैरेलल में इक्विवेलेंट, तो zero point two five by five, तो zero point zero five, zero point zero five, तो ये कितना रहेगा ट्वेंटी पी यू। यही क्वेश्चन था, ये गेट का क्वेश्चन था, देखो कितना आसान है ये, है ना। और अगर इसी को एक्चुअल में बोलने, बोलता आपको कन्वर्ट करने के लिए, तो I S C is equal to twenty into I base. और आई बेस आप कैसे निकालते हैं? आई बेस के लिए आपको ये गिवन डाटा दिया हुआ है five M V and thirteen point two kilo volt, ठीक है। तो इसको आप कैसे निकालते हैं, ये हो जाता twenty into five into ten to the power three divided by root three into thirteen point two, है कि नहीं। एमवीए में तो टेन टू द पावर सिक्स और किलो वोल्ट में तो टेन टू द पावर थ्री, तो कैंसिल हो गया, टेन टू द पावर थ्री आ जाएगा, है ना। तो ये एम्पियर करंट आ जाएगा, ठीक है। याद रखना सिंपल सा ये गेट का क्वेश्चन है, देखो कितना आसान क्वेश्चन है। गेट में तो इतना आसान क्वेश्चन पूछता है ना, बस आपको बेसिक कॉन्सेप्ट आना चाहिए थोड़ा बहुत बस, है ना।
तो देखो अब ये तो हमको लगता है क्लियर ही है, समझ ही, अ, समझ में तो आ ही गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि four identical hundred MVA thirty three kilo volt generator, ये आईएस का क्वेश्चन है, एज शोन इन फिगर, है ना, इन टू बस बार सेक्शन, एक बस बार ये, एक बस बार वो, ठीक है, interconnected through a current, current limiting reactor of X, ठीक है, ये एक्स कौन सा होगा, तो एयर कोर, याद रखिएगा ये चीज, reactance on the generator base, ठीक है। तो आपसे यहाँ पे फॉल्ट हो रहा है, तो इस जनरेटर हैज ए रिएक्टेंस इतना, the value of X short circuit MVA को 1500 एमवीए तक रखना है हम लोगों को, ठीक है, इसको भी करते हैं हम लोग। अच्छा क्वेश्चन है ये, अच्छा क्वेश्चन है ये, देखो ये, ये बस देखने में अच्छा है, ठीक है, ऐसा है ये। अब इसमें सबसे पहले देखना है कि, अ, इसका तो वही हम लोगों को रिएक्टेंस डायग्राम बनाना पड़ेगा, E T H is equal to one P U लेके, है ना। तो एक्स टी एच हम लोग, अ, चाहिए हम लोगों को, तो एक्स टी एच के लिए जितना भी वोल्टेज है उसको जीरो कर देना हम लोगों को। तो ये कैसा आना चाहिए, ये आ, आ, जा, आ जाना चाहिए ऐसे ही, ठीक है, 0.2 है ना, 0.2 है। सिमिलरली बी में यहाँ पे 0.2, इसके बाद यहाँ पे क्या है, एक्स है, ये एक्स पी यू में ही है, फिर इसके बाद 0.2, इसके बाद 0.2, फिर इसके बाद ये भी 0.2। आसान क्वेश्चन है ये। इसके बाद ये 0.2, और फॉल्ट यहाँ पे हो रहा है, और यहाँ पे जो सर्किट ब्रेकर रहेगा कहीं पे, यहाँ पे जो ये सर्किट ब्रेकर रहेगा तो इसका एमवीए दिया हुआ है वो कितना है, 1500 एमवीए है ना। तो हमको 1500 एमवीए तक, मतलब बेसिकली हम सर्किट ब्रेकर जो यहाँ पे लगाए ना, तो उसका रेटिंग है 1500 एमवीए है ना। मतलब इससे ज्यादा जो फॉल्ट होगा तो उस केस में जो है ना सर्किट ब्रेकर प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो उसके लिए हम एक्स लगाए, जो करंट लिमिटिंग रिएक्टर होता है ना, इसका वैल्यू हमको पता करना है अब। तो ये कुछ भी नहीं है, देखो शॉर्ट सर्किट एमवीए जो क्वेश्चन में हम लोगों से बोल रहा है वो क्या है, 1500 एमवीए। तो अगर हम लोग इसको पर यूनिट में निकालें तो short circuit MVA per unit में कितना होना चाहिए, 1500 डिवाइडेड बाय बेस, सारा तो 100 एमवीए पे ही था, सारा तो 100 एमवीए पे ही था, तो बेस 100 एमवीए ही ले लेंगे हम लोग, ठीक है। तो 100, तो ये कितना आ जाएगा, 15 पीयू, ये 15 पीयू आ गया। Short circuit MVA per unit में इतना आ गया है ना, मतलब यही तो आईएससी पीयू भी तो होता है ना, ईटीएच तो 1 पीयू है, तो कुल मिला के हम लोग को आईएससी पीयू ही पता करना है। तो अब देखो ये 0.2, 0.2, 0.1 हो गया, और ये पैरेलल मतलब सीरीज में इन दोनों के इसका पैरेलल इक्विवेलेंट हो जाएगा, फिर उसके सीरीज में ये x है, तो 0.1 प्लस x, correct है। तो ये कैसा रहेगा, ये ऐसा रहेगा, ये रहेगा 0.1 प्लस एक्स, है कि नहीं, ये 0.1 प्लस एक्स, तो ये कितना है 0.2 है ना। फिर इसके बाद ये कितना है, ये भी 0.2। अब ये क्या होगा, अब हम लोग को क्या करना है, ये दोनों आपको पैरेलल में दिख रहा है, तो ये अब इसका इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, तो इसका इक्विवेलेंट करके हम डायरेक्ट ही यहाँ पे लिख रहे हैं, यहाँ पे हम डायरेक्ट ही लिख रहे हैं। अब यहाँ पे फॉल्ट है तो ये कितना रहेगा 0.2 point two into zero point one plus x divided by 0.2 plus 0.1 plus x, है कि नहीं, ऐसे ही रहेगा। और ये कितना रहेगा जीरो, जीरो पॉइंट टू। सिंपल सी बात है, बस कैलकुलेशन है इसमें, अब कुछ है ही नहीं। तो यहाँ पे अगर इसको कैलकुलेट करें तो 0.02 plus 0.2 x divided by ये कितना रहेगा 0.3 प्लस एक्स, है कि नहीं। तो अब अगर यहाँ पे देखें तो एक्स टी एच यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये दोनों पैरेलल में हो गया, तो मतलब 0.2 इंटू 0.02, ये सब कैलकुलेशन वाला पार्ट है, तो कैलकुलेशन वाला पार्ट आप खुद से भी कर सकते हो, है ना। Divided by 0.2 plus 0.02 plus 0.2 x divided by 0.3 plus x, है कि, है कि नहीं, ये हो गया। अब उसके बाद एक्स टी एच इतना आ गया, तो I S C is equal to one by X T H and this should be equal to 0.2 into 0.3 plus x, है ना, plus 0.02 plus 0.2 x divided by, है ना, समझ रहे हैं मेरी बात आप लोग, कुछ नहीं है, कैलकुलेशन ही है, into 0.2 into 0.02 plus 0.2 x, ये हो गया, है कि नहीं। और इसको हमको किसके बराबर करना है, तो इसको हमको 15 पीयू के बराबर करना है। तो यहां से आप x पता कर सकते हैं, तो x का वैल्यू यहां पे आ जाएगा 0.10। हमको ये आंसर याद था इसलिए हम लिख दिया, अदरवाइज आप कैलकुलेट कर लीजिएगा इसको, ठीक है। तो सिंपल सा ही क्वेश्चन होता है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होता है यार, कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए बस, है ना। तो अभी तक जो हम करते आ रहे हैं, धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं, आराम से पढ़ा रहे हैं, बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट हम आपको बता रहे थे। अब थोड़ा सा हम लोग को लेवल धीरे धीरे इंक्रीज करना पड़ेगा, है कि नहीं। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट इसको तो ये तो क्लियर है, है कि नहीं। अब देखो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग को देखना है, इसमें तो कोई प्रॉब्लम। अब देखो भाई सिंपल सी बात बता रहे हैं, हम ये सब क्वेश्चन तो कर ही दिए हैं, ये क्वेश्चन भी सेम ही है ऊपर वाले के जैसा, तो ये क्वेश्चन आपको खुद ही करना है, ये 25 हम नहीं बताएंगे, ये क्वेश्चन आपको खुद ही करना है, ठीक है। सिमिलरली देखो अब जैसे अब ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को तो यहीं पे निपटा देंगे हम। थ्री फेज यहाँ पे फॉल्ट हो रहा है, फॉल्ट करंट यहाँ पे क्या होगा, 15 MVA, 20 MVA, X 0.5 और ये एक्स इक्वल टू 0.3, है ना। 12 किलो वोल्ट बस पे यहाँ पे फॉल्ट हो रहा है, तो क्या करना है यहाँ पे, कुछ नहीं करना है। जनरेटर है, जनरेटर है तो ये ऐसा हो गया यहाँ पे, फिर उसके बाद और यहाँ पे फॉल्ट हो गया, तो ये कितना है जीरो पॉइंट, देखो अब यहाँ पे ये 15 एमवीए पे है, ये 20 एमवीए पे है, है कि नहीं, ये 15 एमवीए पे और ये 20 एमवीए पे। तो आप लोग को क्या करना है, कोई एक पर्टिकुलर बेस लेके करना है, तो आप बताओ क्या लें। हम अभी 15 एमवीए ले ले रहे हैं, या चलो हम एक काम कर रहे हैं 20 एमवीए हम ले रहे हैं, 15 एमवीए पे लेके तुम करना क्वेश्चन, आंसर सेम आएगा, ठीक है। हम 50 मतलब 20 एमवीए हम ले रहे हैं बेस, 20 एमवीए हम लोग बेस ले रहे हैं, ठीक है, और वोल्टेज हम लोग 12 किलो वोल्ट ले लेंगे, यही दिख रहा है तो, है कि नहीं। तो इस केस में x यहाँ जी वन का x कितना रहेगा, तो x G one is equal to zero point three into M V A new twenty divided by fifteen आ जाएगा, है कि नहीं। तो ये एक्स जी वन आ जाएगा यहाँ पे, तो ये कितना आना चाहिए, ये आना चाहिए point three into twenty, twenty divided by कितना है 15, ये आ जाएगा 0.4। तो 0.4 ये आ गया और ये 0.5 तो ये है ही, बस ये दोनों पैरेलल हो गया। तो आपको यहाँ पे आईएससी पता कर लेना है, है कि नहीं, दोनों पैरेलल हो गया तो यहाँ पे आईएससी आप पता कर सकते हैं, है ना। सिंपल सा है, देखो सिंपल ही क्वेश्चन है, सारा क्वेश्चन ही सिंपल होता है, बस आसानी, आसान तरीके से आप समझ, समझा करो, है ना। अभी तक हम आपको बहुत बेसिक बताए हुए हैं, अब एडवांस करना है धीरे धीरे हम लोगों को, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन बहुत ही कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, तो इसको थोड़ा आराम से देखने की जरूरत है, मन बना के एकदम बैठो आप, बढ़िया से पढ़ाई करना है, इसको अच्छे से समझना है आपको, ठीक है। हम आपको समझा रहे हैं, बस एक सेकेंड, एक सेकेंड, थोड़ा सा इसमें टाइम लग रहा है, ऐसा ही है, ठीक है। इस क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि फॉल्ट कहां पे हो रहा है, ठीक है। उसके लिए आपको फेजर डायग्राम भी दिया हुआ है, आपको पता करना है कि फॉल्ट कहां पे हो रहा है। तो देखो जरा सा आपको इस फेजर डायग्राम को एनालिसिस करना है, ठीक है। देखो आप यहां पे अच्छे से, यहां पे आपको क्या दिख रहा है, यहां पे आपको इसको अच्छे कलर से बना रहे हैं हम लोग, ठीक है, अच्छा है ना ये क्वेश्चन। देखो आई टू और आई फोर जो है अपोजिट डायरेक्शन में है कि नहीं, आई टू और आई फोर अपोजिट डायरेक्शन में है कि नहीं। मतलब हम यहाँ पे ऐसा, मतलब आपको दिख रहा है ना फेजर डायग्राम से डायरेक्ट अपोजिट, ठीक है। तो I two can be written as minus I four, है कि नहीं। तो अब अगर सपोज करो यहां पे आर पे फॉल्ट या यहां पे कहीं पे फॉल्ट हो रहा होता, ठीक है, अगर यहां पे कहीं पे फॉल्ट हो रहा होता तो क्या होता, तो फिर क्या होता है कि ये जो करंट है, शायद होपफुली आपको ये दिख रहा होगा, है ना, हम बोल रहे हैं आपके पास बुकलेट होगा तो उससे भी आप देखिएगा। हम क्या बोल रहे हैं, देखो आई टू और आई फोर तो डायरेक्ट अपोजिट है, आपको फेजर डायग्राम से दिख रहा है। और अब सपोज करो इस लाइन पे कहीं पे आर के पास कहीं पे फॉल्ट हो रहा है, है ना, तो अब जब कहीं पे आर के पास फॉल्ट हो रहा होगा तो आई टू यहां से यहां पे आ जाएगा और आई फोर यहां से यहां पे आ जाएगा, है कि नहीं। अब आई टू और आई फोर डायरेक्ट अपोजिट थोड़ी ना रहेगा, समझ रहे हो? ये तो दोनों इंडिपेंडेंट है एक दूसरे से। अगर यहाँ पे फॉल्ट होता है तो आई फोर इधर आ गया, आई टू इधर आ जाएगा, है ना। दोनों एक दूसरे के अपोजिट कैसे होता है? जब एक ही लाइन में ये आई टू भी फ्लो हो रहा था और इसी में आई फोर भी फ्लो हो रहा, हो रहा होता तो एक दूसरे के अपोजिट होगा, करेक्ट है। तो अगर यहाँ पे फॉल्ट हो जाता तो इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट नहीं होगा, नहीं होना चाहिए। लेकिन फेजर डायग्राम में अपोजिट है, इसका मतलब फॉल्ट डेफिनेटली आर और यहाँ पे तो नहीं हो रहा है, इस लाइन पे तो आर वाले लाइन पे तो डेफिनेटली नहीं हो रहा है, इतना तो समझ गए आप लोग, ठीक है। तो आर वाले लाइन पे तो फॉल्ट डेफिनेटली नहीं होगा, ठीक है, तो ये तो समझ गए आप। अब देखो यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे I one और I three, I one और I three opposite नहीं है यहाँ पे, I one और I three opposite नहीं है यहाँ पे। और एक चीज नोटिस करो, I one और I three तो अपोजिट नहीं है, और फिर अगर देखो आप I one का मैग्नीट्यूड ज्यादा है, I one का मैग्नीट्यूड I three से ज्यादा है, आप ये देख रहे हैं, है ना। और उसके बाद एक चीज और भी आप नोटिस करो यहाँ पे कि V1 और I1 के बीच में यहाँ पे 90 डिग्री का भी एंगल बन रहा है। V1 और I1 के बीच में आप देख रहे हो कि 90 डिग्री का भी एंगल बन रहा है। तो इसका मतलब V1 और I1 के बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, मतलब V1 कहाँ का वोल्टेज है, यहाँ का वोल्टेज है, और I1 कहाँ का वोल्टेज है, तो Q का वोल्टेज है। मतलब फॉल्ट कहाँ पे होगा, हुआ होगा, अ, अगर देखें दो पॉसिबिलिटी है यहाँ पे, है ना। फॉल्ट या तो Q पे हो सकता था या फिर S पे हो सकता था, ठीक है, Q पे हो सकता था या फिर S पे हो सकता था। तो V2 और I3 के बीच में अगर देखें तो V2 और I3 के बीच में 90 डिग्री का एंगल नहीं है, तो अप्रोक्सीमेटली 90 डिग्री का ही एंगल बनता है। एक ये हमारे पास इंफॉर्मेशन है। दूसरा इंफॉर्मेशन क्या है कि I1 greater than I3 है, तो मतलब इंपिडेंस तो इसका जो है ना कम होना चाहिए ना। अगर मान लो, अ, Q पे यहाँ पे देख रहे हैं कि I1 ज्यादा है, तो अगर Q पे ही फॉल्ट हो जाएगा, अगर सपोज करो Q पे ही फॉल्ट हो जाता तो इसका मतलब इस सोर्स से यहां तक तो इंपिडेंस कम रहता, तो करंट का वैल्यू ज्यादा रहता है कि नहीं, करंट का वैल्यू ज्यादा रहता, तो इसका मतलब I1 का वैल्यू ज्यादा है भी यहाँ पे, है ना। तो एक एडिशनल इंफॉर्मेशन हमारे पास ये आ गया, है ना, कि मतलब यहाँ पे Q पे अगर देखें तो V1 और I1 के बीच में 90 डिग्री का एंगल है, पहली बात। दूसरी बात, Q1 पे जो करंट है वो ज्यादा भी है। क्यों ज्यादा है? क्योंकि Q तो मतलब Q तो डायरेक्ट जो सोर्स है उसके पास ही है ना, तो रिएक्टेंस कम होगा तो फॉल्ट करंट भी ज्यादा होगा, है कि नहीं। तो फॉल्ट करंट भी इस फेजर से भी आपको ज्यादा लग रहा है। कुल मिला के सारा इंफॉर्मेशन हमको ये सब मिला के क्या दे रहा है कि फॉल्ट कहां पे हुआ होगा, Q पे हुआ होगा। बहुत बेसिक क्वेश्चन था, तो फॉल्ट यहाँ पे Q पे हुआ होगा। आप इस चीज को थोड़ा अच्छे से समझिएगा। अगर ये अगर सपोज करो हम जल्दी बोल दिए हो तो आप इसको थोड़ा सा आराम से आराम से, है ना, थोड़ा सा 0.75 स्पीड पे सुनना आप, है ना, या रिपीट करके भी सुनना और समझना, ठीक है। रैंक आना चाहिए आप लोगों का, बस एकदम खुशी होगी GATE ACADEMY टीम को, हमारे टीम को, करेक्ट है। तो अब यहाँ पे देखो इसको मिटाते हैं। अब आपको ये क्लियर हो गया, ये क्वेश्चन तो लोकेशन क्यू पे यहाँ पे फॉल्ट होगा। इसी टाइप का एक और क्वेश्चन है बेसिक कॉन्सेप्ट पे, है ना, इसी टाइप का ये गेट का क्वेश्चन है, ये सब इसी टाइप का ये क्वेश्चन भी है। इसको आप पढ़ लो अच्छे से, है ना, अच्छे से इसको पढ़ने की जरूरत है।
देखो यहाँ पे ऐसा कुछ है, अगर if the fault takes place at location F1 then the voltage and current at bus A are voltage and current at bus A are VF1 and IF1 respectively. If the fault takes place, uh, place at location F2, F2, then the voltage and current rating, uh, current at bus A are VF2 and IF2 respectively. बहुत अच्छा क्वेश्चन है ना। तो correct statement, uh, about voltage and current during the fault F faults at F1 and F2 क्या होगा, कौन लीड करेगा कौन लैग करेगा, यही चीज है, ठीक है। तो चलो हम इसको भी बताते हैं, आपको अच्छे से समझना बस आप लोग बहुत प्यार से, ठीक है, इसको बहुत अच्छे से समझना है। इसको आप देखिए, ऐसा है ये क्वेश्चन है ना, समझना आप इसको अच्छे से। यहां पे क्या है, इस क्वेश्चन में क्या है, अगर आप सपोज करो फॉल्ट F1 पे हो रहा होता है ना, अगर फॉल्ट F1 पे हो रहा होता तो फॉल्ट अगर F1 पे हो रहा होता, सपोज करो ये F1 है, है ना, ये F1 है, तो करंट तो F1 पे जो जनरेटर से जा रहा होगा EA से, वो तो इधर से ऐसे जाएगा, है कि नहीं, और ये फिर करंट ऐसे आ जाएगा, है ना, और फिर ये करंट जैसे जनरेटर से जो जाएगा ना तो आगे नहीं जाएगा, फॉल्ट में ही आ जाएगा। ये चीज याद रखिएगा, जहां पे फॉल्ट होता है ना, अगर फॉल्ट हो गया किसी लाइन में तो जितना जनरेटर वनरेटर है सब मिला के फॉल्ट में ही करंट देगा, ठीक है। तो यहाँ पे करंट अगर सपोज करो हम इसी डायग्राम में बना रहे हैं तो आपको क्लियरली समझ में आएगा, इसी डायग्राम में हम बना रहे हैं। सपोज करिए आप कि फॉल्ट यहाँ पे हो रहा है, F1 पे हो रहा है, तो करंट तो ये यहां से ऐसे आ गया, ठीक है, और उसके बाद ये जनरेटर भी करंट इसको ऐसे भेजेगा, है ना, इस डायरेक्शन में करंट भेजेगा, ठीक है, इस डायरेक्शन में यहां पे करंट भेजेगा, है ना, यहां पे करंट आया। तो अब जब F1 पे फॉल्ट हो रहा है तो A जो बस है, A जो बस है हमारे पास, ठीक है, इस पे वोल्टेज है VF1, है ना, और करंट का डायरेक्शन आप नोटिस करो कहां पे है, करंट का डायरेक्शन इसमें ऐसा है, तो सपोज करो ये I1 का है, है ना, और लेकिन इस क्वेश्चन में जो IF1 का डायरेक्शन है वो अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है, तो IF1 कैसा है, IF1 इस डायरेक्शन में है, IF1 इस डायरेक्शन में, ठीक है, IF1 इस डायरेक्शन में है। तो अब देखें तो करंट एक्चुअली में तो ऐसा फ्लो हो रहा है, वो फ्लो हो रहा है ना, तो करंट अगर ऐसा फ्लो हो रहा है और शॉर्ट सर्किट कंडीशन में सर्किट तो लैगिंग ही होता है, है कि नहीं, तो VF1 इधर है और IF1 क्या होना चाहिए, लैगिंग, मतलब सॉरी I1 lagging होना चाहिए ना, I1 flow हो रहा है ना इधर, तो I1 तो लैगिंग होना चाहिए, I1 तो लैगिंग होना चाहिए, लेकिन IF1 जो रेफरेंस डायरेक्शन है जो क्वेश्चन में दिया हुआ है IF1, वो I1 के डायरेक्टली ऑपोजिट है, है ना, तो IF1 के डायरेक्टली ऑपोजिट है, तो इसका मतलब ये क्या होना चाहिए, IF1 इधर होना चाहिए, है कि नहीं? तो हम यहाँ से क्या बोल सकते हैं कि I F one leads V F one, I F one leads V F one, इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट आप देखो, नेक्स्ट क्या है यहाँ पे कि अगर एफ टू पे फॉल्ट हो रहा है तो उस केस में क्या होगा, अगर एफ टू पे फॉल्ट हो रहा है तो उस केस में क्या होगा, वो चीज हम आपको बताना चाह रहे हैं अच्छे से, अच्छे से आप समझो भी। इसको हम हटा रहे हैं, इसको हम हटा रहे हैं यहाँ पे। अब अगर सपोज करो एफ टू पे फॉल्ट होगा तो क्या होगा, ये इधर से ऐसे आएगा और ये इधर से ऐसे जाएगा, है कि नहीं? तो अब अगर मान लो ए पे अगर देखें, ए बस पे देखें तो ए बस पे वोल्टेज और करंट कैसा होना चाहिए, तो वोल्टेज तो वी एफ टू है, ठीक है, वोल्टेज यहाँ पे तो वी एफ टू है और करंट का डायरेक्शन तो ए पे इधर ही है ना, इसी डायरेक्शन में होगा ना, तो करंट का डायरेक्शन यहाँ पे इसी डायरेक्शन में, और जो कि एक्चुअली में भी आई एफ टू ही दिया हुआ है। तो अब इस केस में क्या होना चाहिए, लैगिंग ही होता है, तो वी एफ टू और ये I F two, I F two मतलब लैगिंग मतलब हम आइडियल केस ले रहे हैं, रेसिस्टेंस को जीरो करके प्योरली इंडक्टिव लोड के केस में कर रहे हैं हम लोग, मतलब यहाँ से तो बस आपको ये पता करना है कि आई एफ टू लैग कर रहा है वी एफ टू से, तो बस है ना, यही चीज है। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, बस आपको बेसिक आना चाहिए, बेसिक को स्ट्रॉन्ग करने पे हम लोग लगे हुए थे अभी तक। तो आप जो भी लेक्चर देखे होंगे तो बहुत धीरे धीरे करके हम आपको बताएँ। अब थोड़ा हम लोगों को कॉन्सेप्ट जब हो ही गया तो अब थोड़ा अलग लेवल का चीज हम लोग को पढ़ना है, है ना, अच्छे से, मतलब इतना कि क्वेश्चन एक भी ना छूटे, है ना, चाहे गेट करे, आई ए एस करे, आई ए एस करे, जहां का भी रहे, power system should be the strongest subject, है ना। बढ़िया से पढ़ाई करनी है आप लोगों को, जो भी बेसिक होगा सब कुछ क्लियर करेंगे और जो भी डाउट होगा वो भी क्लियर करेंगे, ठीक है। तो अच्छा लगा हमको पढ़ा के, मिलते हैं हम लोग जल्दी नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.